हेलो गाइज वेलकम टू आर नीव वीडियो आज हम लोग सिखें जा रहे हैं 35 से 37 ये 3 पॉइंट 35 जो नमबर है ये है फाइन अनिप्लिस तो इसके लिए हम थोड़ा सा यहाँ पे टाइप करके रखें हैं सबस्त आप कुछ टाइप करने के बाद आपको बोला गया है कि अब यहाँ पे जितना भी कैट है उस कैट को आप डॉक कर दीजिए या फिर फॉक्स को कैट कर दीजिए कुछ विया का चेंज जैसे यह डॉक्मेंट चोटा है अगर आप दो तिन पेज करने के बाद आपको ऐ कम्पीटर आटोमेटिकली इस डॉक्मेंट से ढूंड लेगा तो इसके लिए स्लेक्ट नहीं करना परेगा तो हम चले जाता है होम टाप के अंधर एडिटेंग ग्रूप में यहाँ पे हैं फाइंट है एक आप्शन रिप्लेस है फाइंट अली फाइंट करने के लिए हम क्लिए इस डॉकोमेंट पर हुआ जऑ किछे कितिया के अगर आप चाहते है कि उसको से फाइंट ही नहीं उसको हत्वी करना है तो आपको डिप्लेस करना पढ़ेगा रिप्लेस में जाकर क्लिक किजिए तो यह बॉक्स आजाएगा बॉक्स में पुछ रहा है पहले find what मतलब क्या ढूलना है कौन सा वर्ड को ढूलना है जैसे यहां पर आप cat के डिया में dog करना चाहते हैं तो cat आप पर find what में लिखना पड़ेगा cat ठीक है फिर आपको पुछ रहा है replace with मतलब cat जो है वहाँ पर आप क्या लिखना चाहते है तो replace with में हम क्या लिखेंगे cat के डिया में dog लिखना चाहते है बस आप replace करने से replace हो जाएगा यहां पर जो है replace करेंगे तो पहला जो word मिलेगा उसको dog कर देगा हम जितना पर replace करेंगे one by one dog होता जाएगा अब पूरा डॉकुमेंट में जितना भी cat है उसको dog अगर करना है तो आप replace all में जाके क्लिक किजिए तिहां पर दिखा रहा है all done we made four replacement ठीक है मतलब हो गया है कर दीजिए और इसको क्लोस कर दीजिए अब आपका डॉकुमेंट में जाके देख लीजिए cat जहां पर था वह dog हो गया ऐसे find and replace किया जाता है ठीक है तो 36 number point जो है वह है bullets and numberings bullets का मतलब है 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 क्लाइं के सामने जो symbol होता जैसे कि यहां पर देखे तीन points है और points के पहले एक point करके है इसको इस symbols को बोलता है bullets तो ऐसे bullet अगर देना चाहते है तो आपको क्या करना होगा उस lines को select करना पड़ेगा तो सबसे हम इस lines को चार lines को हम select कर देए इसमें bullets set करना चाहते है तो इसके लिए चले जाएए यह paragraph group जो है होम टेप के अंदर paragraph group paragraph group के अंदर फर्स्ट जो आइकन है यह बूलेट्स का इकन तो बूलेट्स में इस साइट में जो बटन है उसमें जाकर क्लिक किजिए तो बहुत सरा इसमें आके इंटर कीजिए फिर एक पूलेट आ जाएगा उसके बाद आप टाइप कर सकते हैं तो आटेमेटिकली एक बूलेट्स आता रहेगा और नेक्स्ट जो लाइन है इसमें अगर आप बूलेट्स नहीं रखना चाहते है तो एक बैक स्पेस देजिए उसके बात लि इसमें नंबरीग इसमें और नेक्स्ट वाला जो आइकन है यह नंबर इंका इसमें हमना देना चाहते हैं तो नंबरिंग देन के लिए पहले उसके बाद फिर से चलाएकन में यह नंबरिंग आइकन है और इसमें जो पंज़ेंडियोग किजिए तो बहुत सारा डिजाइन का नंबर नंबरिंग आ जाएगा कोई भी आप चॉइस कर लिजिए क्लिक कीजिए इसकी तरह नंबरिंग आ जाएगा और इसमें और एट करना चाहता है तो एंट में जाकर इंटर कर दीजिए फिर five number आजाएगा टाइप कर दीजिए इसके पर इंटर कर जिए तो ऐसे आता जाएगा numbering one by one अब इस पे और भी एक type का numbering है वह है multi-level list ये वाला है multi-level list वो sub number के लिए है जैसे कि आप ये पहला जो line है ये one number होगा second चुना line है one के अंधर a,b,c ऐसे करके होगा तो इसके लिए second line में जाके आप keyboard से tap प्रेश कर दीजिए तो देखिए ये पहला जो एक number है second line हो गया इसके बादवाला line को अगर आप चाहते है बी होगा तो यहां पर जाके फिर से tap कर दीजिए तो ऐसे sub number हो जाता है आप करना पड़ता है keyboard से तो इस numbering का जो style है वह भी आप चेंज कर सकता है इसको select करके यह है numbering का और इसको site में जो है वह है multilevel list यहां sub numbering का style जो है वह change कर सकते है कोई भी ले सकता है ऐसे ऐसे ठीक है कुछ भी चॉइस कर सकता है यहां से ती हो गया multilevel numbering अब नेक्स्ट जो पाइंट है वह है shorting हमान लेजिए अपर कुछ लिखा हुआ है तो इस वर्ट को अगर हम shorting करना चाहते है मतलब serial लिखना चाहता है जैसे dictionary के अंदर होता है यह से जितना भी वर्ट शुरू होगा वह पहली होगा उसके बाद भी उसके बाद सी है फिर चले जाए यह paragraph ग्रूप में यहां पर देखिए a to z एक आइकन है यह शॉर्ट का आइकन यहां पर जाके क्लिक किजिए तो यह box आ जाएगा यहां पर पारग्राफ से इसको रहने दीजिए कि कुई इंटर करके है पूरा पारग्राफ है टेक्स्ट और एसंडिंग होगा या डिसंडिंग होगा तो a to z हो जाएगा शॉर्टिंग और डिसंडिंग होगा तो पहले पहले जेट से शूरू होगा उसके बाद दीर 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 तक आता जाएगा तो हम इसको एसंडिंग करना चाहते है तो एसंडिंग में जाके क्लिक किजिए उसके बाद खाव करें आदो हमाल चाहते युक्त आधी बेर दीखेंग एक ओटवमेटेकर पर जाएगा चाहता, इसको नोबर टो एक हम आदो हमाल यह हम तो प्राक्टिस करते रहे ए‌मिलता हैं नेक्स्ट वीडियो में है थेंग